बेंगन खाना बहुत लोगों को बहुत पसंद होता है खासकर बेंगन का भूरता और भर्वा बेंगन जैसी डिश का नाम सुनते ही मूह में पानी आने लगता है ऐसे में लोग अक्सर ही बेंगन की सबजी पनवा लेते हैं लेकिन कई बार बेंगन खाना नुक्सान देग हो सकता है दरसल कई सेहत संबंदी दिक्कतें ऐसी होती हैं जिनमें बेंगन खाना आपको मुश्किल में डाल सकता है क्योंकि इससे आपकी दिक्कतें काफी बढ़ सकती हैं तो आईए आज हम आपको बताते हैं कि वो क्या दिक्कते हैं जिनके होने पर आपको बैंगन खाने से बचना चाहिए लेकिन इससे पहले आपको यह भी पता होना चाहिए कि आप बैंगन खाते हैं और आपको किसी भी तरह की सेहत सम्मंदी दिक्कत नहीं है तो भी आपको बेंगन को तल कर नहीं खाना चाहिए इससे बेंगन में मौजूद पोशक तत्व खतम हो जाते हैं बेंगन को हमेशा प्हून कर या फिर उबाल कर ही खाना बहतर होता है ना खाएं बेंगन पेट सम्मन्दे दिक्कत होने पर अगर आपको पेट से जुड़ी किसी भी तरह की दिक्कत है तो आपको बेंगन खाने से बचना चाहिए क्योंकि इससे आपको पेट दर्ट, गैस, अपज, पुल्टी जैसी दिक्कतों का सामना करना बढ़ सकता है वेट लॉस प्लैनिंग में अगर आप वेट लॉस करने की सोच रहे हैं या फिर वजन घटाने के लिए तमाम तरह की कोशिशें कर रही हैं तो भी आपको बेंगन खाने से परहेच करना चाहिए इससे आपका वजन कम होने की जगे बढ़ सकता है प्रेगनेंसी के दौरान प्रेगनेंसी के दौरान आपको बेंगन का सेवन करने से बचना चाहिए तर असल प्रेगनेंसी के दौरान बेंगन खाना गरबस्त शिशु के विकास के लिए ठीक नहीं माना जाता किसी भी तरह की ऐलर्जी होने पर अगर आपकी बोडी में किसी भी तरह की ऐलर्जी है तो भी आपको बैंगन खाने से परहेज करना चाहिए आपको बता दें कि बैंगन आपकी ऐलर्जी की दिक्कत को बढ़ाने का काम कर सकता है अगर आपकी आँख में किसी तरह की दिक्कत है तो भी आपको बैंगन से परहेच करना चाहिए तो ये थी बैंगन से जुड़ी जानकारी बैंगन के सेवन से पहले एक बार अपने डॉक्टर की सला जरूर ने किसी भी दिक्कत होने पर जानकारी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें साथ ही D5 चैनल हिंदी सब्सक्राइब करना ना भूलें ऐसी ही और जानकारी के लिए बने रहें D5 चैनल हिंदी के साथ